क्या आपके भी पीरियड इरेगुलर है? पीरियड कभी कभी दो महीने में, तीन महीने में, या सिर्फ जब दवाई लेते हो तब भी आता है, बिना दवाई के आपके पीरियड नहीं आता है। इरेगुलर पीरियड के साथ साथ हार्मोनल इम्बेलेंस के दूसरे सिम्टम भी, जैसे कि बहुत ज़्यादा हेयरफॉल होना, हेयरफॉल के लिए कितनी भी ऑयल शैम्पू या दवाइयाँ ले लो हेयरफॉल कम नहीं होता है। अनवांटेड हेयर आ जाना, फेस पे, चिन पे, चिक पे अनवांटेड हेयर होना, ब्रेस्ट पे, अब्डोमेन पे अनवांटेड हेयर होना, तो अनवांटेड हेयर की दिक्कत हो जाना, पिंपल आ जाना, बड़े बड़े पिंपल जिसमें दर्द होता हो और जब जाए तो मार्क्स छोड़ के जाए, इस तरह से पिंपल की दिक्कत हो जाना, वेट बैलेंस नहीं होना, कितनी भी एक्सरसाइज डाइट फॉलो कर लो लेकिन वेट कम ही नहीं होता है, वेट बढ़ता ही जाता है। या फिर मूड स्विंग होना, बात बात पे चिड़चिड़ापन होना, रिलेशन की इच्छा नहीं होना। दूसरा, वहाँ पर यदि आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो अंडे नहीं बनते हैं, एएमएच बहुत ही ज़्यादा हाई रहता है, फोलिकल का ग्रोथ ही नहीं हो पाता, जब दवाई लेते तब फोलिकल बनती है, वरना फोलिकल बनती नहीं है और अपने आप रप्चर नहीं होती है। तो हाई एएमएच के जो जो सिम्टम है वो आपके सारे अंदर देखना। तो इस तरह से यदि आप में PCOD के हार्मोनल इम्बेलेंस के सिम्टम दिखते हैं तो क्या किया जाए, उसकी क्या ट्रीटमेंट किया जाए। देखो, आज तक आपने ओसी पिल्स ली होगी, यानी कि 21 डे की पिल होती है, गर्भ निरोधक जो गोलियां होती है वो आपको देते हैं, या फिर पीरियड लाने के लिए 2-3 महीने में आप 10 गोली जो रहती है जिससे पीरियड आ जाए वो ले लेते हैं, या फिर आपको कोई ऐसी दवाई देते हैं जिससे कुछ दिनों के लिए पीरियड तो ठीक होता है, लेकिन जैसे वो ठंडक की गोली, ठंडक की इंजेक्शन बंद हो जाए, आपके फिर से इरेगुलर पीरियड आ जाए, इस तरह से दिक्कत हो तो उसको अंदरूनी ठीक करनी पड़ती है। ये जो PCOD है, हार्मोनल इम्बेलेंस है, जब तक अंदर से ठीक नहीं किया जाएगा, जड़ से ख़त्म नहीं किया जाएगा, तब तक ना आपके हार्मोनल इम्बेलेंस के जो जो सिम्टम है वो कम होंगे, ना आपकी प्रेगनेंसी रुकेगी और स्ट्रेस बढ़ता ही जाएगा। तो उसके लिए क्या किया जाए उसका हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं फ्रेंड, आखिरी तक जुड़े रहिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं PCOD के लिए, हार्मोनल इम्बेलेंस के लिए क्या किया जाए, उसको कैसे जड़ से हम खत्म कर सकते हैं। तो मेनली यहाँ पर हम तीन चीज़ें आपको सजेस्ट करने वाले, थ्री स्टेप आपको हम देने वाले हैं। यदि आप वो थ्री स्टेप कंप्लीट कर लेंगे तो आपकी PCOD 2 या 3 महीने में बिल्कुल खत्म हो जाएगी, पीरियड रेगुलर हो जाएगी, अनवांटेड हेयर खत्म हो जाएगा, हेयर फॉल कम होगा, वेट थोड़ा सा कम होगा। तो ये क्या क्या है, आपको किस तरह से आपको फॉलो करना है, उसमें सबसे पहला स्टेप है डाइट। डाइट किस तरह से, डाइट यानी कि यहाँ पर कोई डाइट चार्ट नहीं। जैसे ही डाइट की बात आती है मुझे सब लोग यही बोलते हैं कि मैडम आपको डाइट चार्ट बना के मुझे भेज दीजिए, मैं अच्छे से फॉलो करूंगी, लेकिन डाइट चार्ट जैसा कुछ होता ही नहीं है। आपको क्या करना है, डाइट में कुछ स्पेसिफिक चीज़ें उसको अवॉइड करनी है, कुछ स्पेसिफिक चीज़ें ऐड करनी है। बाकी घर की बनी दाल चावल सब्जी रोटी अंडा नॉनवेज सब आप खा सकते हैं। बस थोड़ा सा ऊपर नीचे आपको उसका जो न्यूट्रिशन पार्ट है उसको देखना है। यदि आप वो बैलेंस कर लेंगे तो वहाँ पर आपकी PCOD ठीक करने में फूड बहुत ही अच्छे से हेल्प करता है। तो किस तरह से आपको करना है, देखो जब सुबह में उठे तब आप जीरा पानी पी लिया करो।
एक गिलास में एक चम्मच जीरा डाल के पूरी रात उसको भिगोए रखो। सुबह में उसको उबाल के छान के एक नींबू डाल के वो पानी पी लिया करो। सुबह में जीरा पानी पीना है। फिर आपको 10 बजे के आसपास एक फ्रूट ले लेना है। 12 बजे के आसपास आपको जो मील लेना है उसमें दाल, चावल, सब्जी, रोटी सब आप खा सकते हैं। जी हाँ, चावल अवॉइड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, लेकिन उतना ध्यान रखें कि वो जो प्लेट रहती है उसमें वन थर्ड पोर्शन प्रोटीन रहना चाहिए। प्रोटीन में आप दाल ले सकते हैं, फिर आप स्प्राउट्स ले सकते हैं, पनीर ले सकते हैं, अंडे की सब्जी ले सकते हैं। तो वन थर्ड पोर्शन आपको वहाँ पर प्रोटीन होना चाहिए, वन थर्ड सलाद रहना चाहिए, बाकी रोटी आपको और दाल लेनी है। तो इस तरह से आपको वहाँ पर अपनी थाली है उसको अच्छे से न्यूट्रिशन वाइज डिज़ाइन करेंगे तो वहाँ पर आपके हार्मोन जल्दी से बैलेंस होंगे, PCOD खत्म होगी और पीरियड भी रेगुलर होंगे। फिर आपको शाम के टाइम पे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लेने। जी हाँ, आप नट्स सारे ले सकते हैं। PCOD में ड्राई फ्रूट को बंद करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर आप प्रेगनेंसी भी यदि प्लान करनी है तो उसके लिए सारे विटामिन मिनरल चाहिए होंगे। और डिनर से पहले आप सिनामन कलौंजी का पानी ले लीजिए, एक गिलास पानी लीजिए, उसको गर्म कीजिए, उसके अंदर एक पिंच सिनामन पाउडर डाल दीजिए, एक पिंच कलौंजी पाउडर डाल दीजिए, थोड़ा सा नींबू या हनी डाल के आप उसको मिक्स करके पी जाइए। तो डिनर के पहले आपको सिनामन का पानी लेना नहीं भूलना है और रात में हल्का सा खा के आपको आराम से सो जाना है। नींद भी अच्छी करनी है, यदि स्ट्रेस लेंगे, नींद कम रहेगी तो हार्मोन बैलेंस होने में और ज़्यादा दिक्कत आएगी। और नींद अच्छी नहीं आती है तो रात में सोते से पहले आप एक गिलास गर्म दूध पी सकते हैं। जी हाँ, PCOD में दूध भी अवॉइड करने की ज़रूरत नहीं है, दूध या डेयरी प्रोडक्ट आप ले सकते हैं। तो इस तरह से डाइट अपना डिज़ाइन कीजिए। दूसरा स्टेप आता है एक्सरसाइज। यदि एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो PCOD ठीक होने में यदि दो महीने का समय लगता है, एक्सरसाइज बंद कर देंगे तो वही PCOD ठीक करने का समय चार महीना हो जाएगा। यदि आप अच्छे से एक्सरसाइज करेंगे तो बहुत ही जल्दी से आपके हार्मोन बैलेंस होंगे, तो वहाँ पर आपको और कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक्सरसाइज कौन कौन सी करनी है, मेनली यहाँ पर पांच एक्सरसाइज पे आपको फोकस करना है। सबसे पहले सुबह में या रात में आप आधे घंटे की वॉकिंग कीजिए, ब्रिस्क वॉकिंग करनी है, जल्दी से चलना है, टहलना नहीं है, तो आधे घंटे की ब्रिस्क वॉकिंग आपको कर लेनी है। दूसरा वहाँ पर अनुलोम विलोम, कपालभाति, बटरफ्लाई और सूर्य नमस्कार, ये चार एक्सरसाइज आपको 10-15 मिनट के लिए कर लेनी है। और 10 मिनट आप हाई इंटेंसिटी वर्कआउट करेंगे। यदि प्रेगनेंसी प्लान करें तो पहले 20 दिनों में हाई इंटेंसिटी वर्कआउट करेंगे, बाकी के 10 दिनों में यानी कि इम्प्लांटेशन के बाद वो बंद कर देंगे। तो हाई इंटेंसिटी वर्कआउट के बहुत सारे वीडियोस ऐप आपको अवेलेबल हो जाएगी, आप उसमें देख के हाई इंटेंसिटी वर्कआउट कर सकते हैं। इस तरह से एक्सरसाइज डेली की 40 मिनट से लेकर 60 मिनट तक की आप कर सकते हैं। यदि इनिशियली आप स्टार्ट ही कर रहे हैं तो 10 मिनट, 15 मिनट, आधे घंटे इस तरह से आप बढ़ा सकते हैं, लेकिन एक्सरसाइज को धीरे धीरे ऐड कीजिए अपनी रूटीन में। तीसरा स्टेप आता है, यदि आपको PCOD है, आप इसको अंदर से ख़त्म करना चाहते हैं और यदि आपको मेडिसिन का सहारा भी नहीं लेना चाहते हैं, आप नेचुरल वे में जाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम आपको सजेस्ट करेंगे हिमालया ऑर्गेनिक का PCOS Supplement. अब ये PCOS सप्लीमेंट हम आपको क्यों सजेस्ट कर रहे हैं, इसके अंदर ऐसे क्या चीज़ें है जो आपको PCOD को बैलेंस करने में हेल्प करेगी। तो इसके अंदर है मायोइनोसिटोल। मायोइनोसिटोल क्या काम करेगा, वो आपके अंदर जो इंसुलिन रेजिस्टेंट डेवलप हुआ है उसको कम करने में हेल्प करेगा, आपको वेट को बैलेंस करने में हेल्प करेगा, आपका AMH को कम करने में हेल्प करेगा। दूसरा इसके अंदर है ALA। ALA क्या काम करेगा, वो आपके स्ट्रेस को कम करने में हेल्प करेगा, आपके हार्मोन को बैलेंस करने में हेल्प करेगा, आपकी नींद अच्छी आए, आपकी नींद को बैलेंस करने में हेल्प करेगा। तीसरा है एल्गास कलकेरियास, वो आपके अंदर इस तरह से हार्मोन को बैलेंस करेगा कि आपका ओव्यूलेशन वहाँ पे जो नहीं हो रहा है, यानी कि अंडे नहीं बन रहे हैं, फोलिकल का ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो उसको ठीक करके आपके ओव्यूलेशन को रेगुलर करेगा। दूसरा है केरनोसिटोल। अब ये क्या काम करेगा, ये आपके हाई एमएच को कम करेगा, एलएच और एफएसएच का जो रेशियो होता है जो आपके ओव्यूलेशन को बैलेंस करता है उसको ठीक करने में हेल्प करेगा, एस्ट्रोजन बैलेंस करने में हेल्प करेगा। दूसरा विटामिन डी टू फोलेट, ये सारी चीज़ें आपके अंदर आपकी ओवरियन हेल्थ को अच्छी करेगा। ओवरऑल जो इम्बेलेंस के सिम्टम रहते हैं जैसे एक्ने होना, वेट लॉस नहीं होना, आपके हेयर फॉल ज़्यादा होना, PCOD के जो जो सिम्टम है उसको ठीक करने में ये सारे इंग्रेडिएंट आपकी बहुत अच्छे से हेल्प करता है। दूसरी इसकी खास बात यह है कि ये हंड्रेड परसेंट वेगान है और कोई भी हार्ड केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है, तो इसीलिए Himalayan Organics का PCOS सप्लीमेंट हम आपको आपके वेट बैलेंस के लिए, एक्ने कंट्रोल के लिए, आपके हेयर फॉल कंट्रोल के लिए, पीरियड को रेगुलर करने के लिए, आपकी फर्टिलिटी बूस्ट करने के लिए और स्ट्रेस कम करने के लिए आज ही सजेस्ट करते हैं। यदि आपको भी ये Himalayan Organics का PCOS सप्लीमेंट खरीदना है तो उसके लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख देंगे, वहाँ से आप खरीद सकते हैं और इसको आप स्टार्ट कर दीजिए। PCOD में हार्मोनल इम्बेलेंस करके आपकी प्रेगनेंसी रुकाने में बहुत अच्छे से हेल्प करता है। दूसरा, इसको लेना कैसे है, डेली की चार टेबलेट लेनी है, दो टेबलेट सुबह में ब्रेकफास्ट के बाद लेनी है और दो टेबलेट आपको लंच के बाद ले लेनी है। यदि इसमें से भी कोई क्वेरी है, कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। और आपको और भी कोई दिक्कत हो, कोई क्वेरी हो जिसके चलते प्रेगनेंसी ना रुक रही हो और आप हमारी Telephonic appointment बुक कराना चाहते हैं तो उसकी डिटेल हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दी है। Whatsapp पे जाके इतना ही कहना है, मुझे आपकी अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। इसमें से भी कोई क्वेरी कंफ्यूजन हो तो कमेंट में बोल दीजिए या फिर हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी क्यू एन ए लाइव सेशंस होते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे बाय।